हलो दोस्तों मैं हूँ चिराग और इस वर्ट मैं हूँ माथेरान में जो की मुंबई से करीब दो घंटे की दूरी पर बना एक हिल स्टेशन है यहाँ पर किसी भी प्रकार के बाहनों के साथ प्रवेश्च करने पर पावंदी है इनफेक्ट यह एशिया का एक हिल स्टेशन है जिसे आटो मोबाइल फ्री हिल स्टेशन डिकलायर किया गया है यह समंदर से गरीब 800 मीटर की उचाई पर है और यहाँ पर आने के लिए आपको 50 रुपे एंटरी फी चुकानी होगी और एंटरी गेट से माथेरा का डिस्टेंस करीब 3-4 किलोमेटर है तो अगर आप गाड़ी लेकर आते हैं तो आपको अपनी गाड़ी वहीं एंटरी गेट पर पार्क करनी है और वहाँ से आगे आप चलके गोड़े पर या फिर टॉय टेंड में बैटकर आ सकते हैं इस वक्त मैं हूँ यहाँ के होर्स लेंड रिजॉ हूर्स लेंड होटेल माथिरान मारकेट से एकदम नजदीक स्थित है यहाँ पर वेल फरनिश्ड रूम के साथ साथ और कई सारी अमिनिटीज है जैसे की बार, रेस्टरांट, स्वीमिंग पूल, किद्स पूल, वाटरफॉल, स्पा, गेम जोन, डिस्कोथेक और बच्चों के लिए यहाँ पर जिप लाइन भी बनी हुई है यह है मेरा रूम यहाँ पर रात को कई तरह के सेलिबरेशन्स किये जाते हैं जैसे की डीजे पार्टी, कराओ के नाइट, गेम्स और इसके साथ साथ डिलीशियस मल्टी क्यूजिन फूड भी सर्व किया जाता है तो अज मैं जा रहा हूं माथेरान में साइट सींग करने इस वक्त हम जा रहे हैं माथेरान लेक में तो चलिए हमारे साथ माथेरान लेक को एक्स्प्लोर करने इस वक्त हम हैं माथेरान लेक पर और मेरे साथ है मेरे दोस्त पूनम हाई लेक वाकई बहुत खुब सूरत है अलकि यह ठंडी की मौसम है तो यहां पर पानी थोड़ा कम है पर खास करके बारिश के समय में यहां का नजारा बहुत ही जबरदस्त होता है इस लेक को 1856 में बनाया गया था ताकि यहां पर पीने के पानी का संग्रह किया जा सके और आज भी यह माथेरान में पीने के पानी का मुख्य सोर्थ है इस लेक का नाम चेरोलिट लेक है पर जितना भी हमारे पास वक्त है हम ट्राइ करेंगे हम जादा से जादा पॉइंट को एक्स्प्रोर कर सके माथिरान में साइट सिंग करने के लिए सिर्फ एक ही रास्ता है आपको घोडे पर बैटकर ही जाना होगा तो अब हम भbor यार है अपने घोडे के साथ माथिरान में साइट सिंग करने के लिए तो इस वक्त हम हैं यहां के एक बहुत ही फेमस साइट सिंग पॉइंट में जिसे फ़ाइ पॉइंट काहा जाता है हमारे साथ है बलराम जी जो की हमें यहां पर लेकर आए है और यहीं हमें इस पॉइंट्ट के बार省 कुछ बताएंगे बलराम जी बताये इस फाइब पॉइंटस के बारे में गोड़ा रही जबरदस्त है तो चलिए हम एक्स्प्रोर करते हैं इस माथिरान के 5 पॉइंट्स को तो इस वक्द हम पहुच गये हैं लॉड्स पॉइंट पे और जिसे आप मेरे पीछे देख सकते हैं यहां का नजारा वाके ही बहुत ही जबरदस्त है यहां पर बहुत ही गहरी खाय है और हर तरफ बड़े बड़े परवत दिखाए दे रहे हैं सच में यह लाजवाब है लॉड्स पॉइंट यहां का एक मशूर टूरिस पॉइंट है बारिश के मौसम में यहां पर एक बहुत ही खुबसूरत वाटरफॉल होता है पर इस मौसम में हम वाटरफॉल का मज़ा नहीं ले सकते ये है लेक पॉइंट और इसके पास ही इको पॉइंट भी है पर हम वहाँ पर नहीं जाएंगे ये है माथिरान का सबसे पहला बिल्डिंग जिसका निर्मान 1854 में किया गया था 1852 में ब्रिटिश इंडिया के कलेक्टर यूज मॉलिट पहली बार यहाँ पर आये थे और उनको ये जगा बहुत पसंद आई तो उन्होंने इसे एक वेकेशन स्पॉट में तबदील करने का निर्ने किया और इसी तरह माथिरान का निर्मान हुआ 1854 में उन्होंने ये बिल्डिंग बनाया और इसका नाम उनके घोडे के नाम से बाइक बिल्डिंग रखा अब ये एक हेरिटेज होटेल में तबदील हो चुका है और आज भी इसका नाम बाइक होटेल है तो इस वक्त हम जार रहे हैं माथिरान की मार्केट में और मेरे साथ है मेरे दोस्त पूनम, केतन और बहुतिक माथिरान में से बहुत ही छोटा सा हिल स्टेशन है यहां की अबादी करीब 5000 के आसपास है और यहां की मार्केट बहुत ही छोटी सी है पर काफी सारी चीजे मिलती है और तीन चीजे यहां पर बहुत ही फेमस है तो चीकी और फज, दूसरा है यहां की लेधर की आइटम जाने की लेधर की जूते, बर्ट फगेरा और तीसरा यहां का शेह अधियाने की हनी वगर आप माथेरान आते हैं तो यहां की मार्केट से यह तीन चीज़े जरूर ट्राइ करें माथेरान की मार्केट बहुत ही छोटी सी है पर यहां पर कपड़े, जूते, सुवेनियर्स, चीकी और जूस जैसी कई सारी चीज़े मिलती है तो अब हम यहां पर मार्केट में गूम रहे हैं और ढून रहे हैं कोई अच्छी सी दुकान जहां से हम थोड़ी शॉपिंग कर सके शूस दिखाएंगे मेरे खाइस के? इस्केट है, और दो अब गूला है एक रखाएंगे में आपको खाएंगे हैं किसरी में क्या है मुश्कान जोड़क चिकी क्या करेंगे मैंगोचिकी यहलाल वाली तो पर देचिक्ट इन दो दो एकाचोट अच्छोर के विदगरिया है। यह हे छिद्थारी वालनट पजी रावटनेट थीज़ान तो जिद्थारी चोलेट पजी हरा ठावटनेट तूर। इस वोग मैं हूँ रामबाग पॉइंट में और जिसे आप मेरे पीछे देख सकते हैं हर तरफ पहाड, हरियाली और नीचे खाई सच में बहुत ही जबर्दस नजारा दिखाई दे रहा है यहां से रामबाग पॉइंट माथेरान से करीब 3 किलोमेटर की दूरी पर है और यहां पर चलके या फिर गोड़े पे बैठ कर आया जा सकता है यह फेमस है पहाडो और खाई के बीच अपने बहतरीन नजारे और संराइस के लिए क्योंकि यहां से संराइस का नजारा बहुत ही बहतरीन है क्योंकि अच्छाइस के पोसे करहते हैं ने एक काभी सारी चीज़े है एड़ी है, सामबार है, चタनी है खमा है, बड़ बतर है, किस है, पुछ स्वीट मैं नहीं लिए तिस बहुत सारी चीज़ें जोंकि नहीं लिए इस वक नहीं हूँ एलेक्जेंडर पॉइंट पे जुकि रामबाग पॉइंट से थोड़ी ही दूरी पर है एलेक्जेंडर पॉइंट माथेरान से करीब दो किलोमेटर की दूरी पर है और यहाँ पर भी घोड़े पर या फिर चल कर आया जा सकता है यहाँ पर नीचे कुछ गाव बने है जहाँ पर लोग ट्रैकिंग करने जाते है और वहाँ के कुछ लोग माथेरान में काम करने आते हैं हमें ऐसा ही कुछ लोग दिखाई दिये इस वक्त मैं हूँ खंडाला पॉइंट पर यहाँ का हर पॉइंट बहुत ही खुबसूरत है यह हसी वादिया पहाड हर्याली और यह घाटी यह कुदरत के लाजवाब करिश्मे जैसा लगता है यहाँ है यहाँ है यहाँ है तीन सबजी है दाल है कड़ी है पूरन फोली स्वीट में शीरा है कटलेट है और दैवड़ा है बटर मिल्क है तो आल लुक्स तो डिलिश्यस तो लेट्स ट्राइट यहाँ है तो यहाँ पे सिर्फ इस तरह की ट्रेन ही चलती है इसे देखके आपको काफी पुरानी फिल्मों की याद आ जाती है यहाँ पे आज भी यह ट्रेन चलती है इसे मातेरा की लाइफ लाइन माना जाता है और इसे मातेरांची रानी भी कहा जाता है तो चलिए मेरे साथ ट्रेन के एकस एक्साइटिंग सफर में इस ट्रेन की शुरुआद 1907 में सर एडम जी पीर बॉई द्वारा की गई थी यह ट्रेन आज भी अपने मूल रुपे ही चलती है ट्रेन से आप मातेरांची नेरल तक जा सकते है जो की 21 किलोमेटर का सफर है और 2 घंटे में पुरा किया जा सकता है या फिर आप इसमें मातेरांची एगजिट गेट तक जा सकते है जिसमें करीब 15 मिनिट लगते है और वहां से आगे आप कार में जा सकते है मैं ऐसा ही करूँगा टॉइ ट्रेन का सफर वाके ही बहुत ही रुमान चक है यहां से आप मातेरांची पहाड़ियों की खुपसूरती को और अच्छे से देख सकते है तो इसके साथ हमारा मातेरां का सफर पूरा होता है तो इसके साथ हमारा मातेरां का सफर पूरा होता है it was amazing is this hill station is really really excellent and must visit thank you so much for watching this video hope you liked this video we'll be back soon with more such videos thank you